සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
We the people समण संघ। और वी द पीपल समण संघ में जो लोग पिछले कई साल से जमीन पर छोटी छोटी मीटिंग कर रहे हैं या अब पिछले नौ महीने से जूम पे लगातार 200-250 आदमी और 300 तक भी पहुंच गए हैं, 330-35 तक भी, जो लगातार मिल रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, वो किसी की टांग नहीं खींचते, लेग पुलिंग नहीं करते। और ये बात समण संघ दावे से कह सकता है कि समण संघ में आज तक भी कोई किसी की टांग नहीं खींचता, लेग पुलिंग नहीं करता। तो पूछें दावे किस आधार पर दावा है? दावा इस आधार पर है कि यहां जितने भी लोग हैं उनकी टांगें हैं ही नहीं, उनकी लेग ही नहीं है। जब उनकी टांगें ही नहीं है, लेग ही नहीं है, तो कोई खींचेगा क्या? यहां तो सबके हाथ हैं, तो सब एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं। तो कहते ये कैसे हो सकता है? मनुष्य है, लोग हैं और उनकी टांगें नहीं हैं। दरअसल जो टांगें खींचने का मुहावरा है वो कैसे बना हुआ है? वो बना हुआ है किसी का पद खींचना। कोई प्रधानी के पद पे है तो उसके पीछे लगे हुए लोग हैं कि इसके प्रधानी के पद को खींच लो। कोई जनरल सेक्रेटरी के पद पर है तो कह रहा इसका पद खींच लो। कोई मिनिस्टर हो गया, कोई एमएलए हो गया, कोई किसी ग्रुप का, समूह का, संस्था का कुछ पदाधिकारी हो गया तो कहता है इसको नीचे उतारो, उसको लेग पुलिंग बोलते हैं, टांग खींचना बोलते हैं उसको, उसके पद से पद स्थापित करना, हटाना, डिस्प्लेस करना। कोई किसी की प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, तो उसके मान सम्मान को खराब करना, डाउन करना, उसको कहते हैं कि टांग खींचना। कोई मनगढ़ंत बातें कर रहा है, उसकी बात को काटना, तो कहते हैं कि ये मेरी बात काटता है, मेरी टांग खींचता है। कोई किसी का अधिकार ले जाए, उसको कहते हैं कि ये टांग खींच रहा है। कोई किसी का पैसा मार ले तो कहते हैं ये मेरे को नीचे खींचता है। मतलब उसकी पोजीशन से, उसके पद से, उसकी प्रतिष्ठा से, उसके मान से, उसके सम्मान से, उसके पैसे से, जो चीज उस, जो चीज उसने अचीव किया उससे नीचे करना। तो यहां वी द पीपल समण संघ में कोई ऐसी चीज है ही नहीं।
यहाँ ना तो कोई पद है, ना यहाँ कोई पोजीशन है, यहाँ सारे लोग बराबर हैं। पहले भी बराबर थे, बुद्ध से पहले भी बराबर थे, बुद्ध के बाद भी बराबर थे, बुद्ध के समय बराबर थे, ashok के समय बराबर थे, और अभी भी वही प्रथा, वही परंपरा, वही समण संघ है, सारे बराबर हैं। यहाँ तक कि बुद्ध ने जो अपने शिष्यों को सिखाया और पढ़ाया, वो भी बुद्ध को भंते कहते थे और बुद्ध भी उनको भंते कहते थे। यानी कि संबोधन भी एक है, यहाँ भी एक ही संबोधन है। यहाँ जो नर है एक दूसरे को सर कह के बात करते हैं, चाहे कोई कैसा भी है, चाहे कम उम्र का है, ज्यादा उम्र का है, ज्यादा पढ़ा लिखा है, कम पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, गंवार है, छोटे साइज का है, बड़े साइज का है, कैसा भी व्यक्ति है, अगर वो नर है तो उसको सर कह के बोलते हैं और कोई नारी है तो उसको बहन जी कह के बोलते हैं, कैसी भी नारी है। तो संबोधन बिल्कुल बराबर के हैं, तो अधिकार बराबर के हैं कि कोई भी व्यक्ति अपनी बात को रख सकता है, बोल सकता है, कह सकता है। सभा जब तक नहीं उठती जब तक अंतिम व्यक्ति की बात ना सुनी जाए। और बात सुनेगा कौन? कोई व्यक्ति मुखिया तो है नहीं, कोई प्रधान नहीं, यहाँ सब बराबर होते हैं, तो बात सुनती है पूरी सभा, यानी कि समण संघ सुनता है बात उसकी। काम की बात हो तो संघ सुन लेता है, काम की बात ना हो तो कहते हैं कि ये बहुमत में ठीक नहीं है, इसको चुप हो जाओ, तो बैठ जाता है। तो खाना यहाँ कोई ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ छप्पन भोग लेके आए, कोई अट्ठाईस भोग लेके आए, कोई पांच भोग लेके आए, सब अपना खाना लेके आते हैं। जब समण संघ में बैठते हैं, वही छह पराठे, चार पराठे, छह पराठे अचार के साथ, और वो भी अपने नहीं खा सकते, तो सारे मिलके बैठेंगे खाएंगे। तो संघ का नियम है कि खाना मिलके खाना है, कोई ना भी लाया तो कोई बात नहीं, संघ का खाना है, संघ उसको खाना देता है, बराबर खाते हैं, चाहे एक रोटी हिस्से में आए चाहे दो आए। और अधिकतर जितनी भी मीटिंग हुई है सब में खाना बचा ही है, क्योंकि सब समझदार हैं, दो की जगह चार ही फालतू लाते हैं। खाना कई बार आसपास में बांटना भी पड़ता है, तो कोई किसी का पैसा नहीं लेता तो टांग क्या खींचेगा। कोई किसी को ये कह ही नहीं सकता तेरी कार में गया था मैं, या तू मेरी कार में गया था, मैंने तेरा पेट्रोल खर्च किया, क्योंकि यहाँ तो नियम है आएगा जाएगा अपने पैसे से, और अगर समण संघ में किसी की कार में बैठ कर जाएगा तो बराबर का पैसा उसको देगा, तो टांग क्या खींचेगा। तो कोई कह सकता है मेरे यहाँ रुके, मेरे यहाँ आए, तो उसका भी नियम है समण संघ में, किसी के यहाँ जाओगे और रुकोगे अपने शहर से बाहर तो लिफाफे में बंद करके उसको कुछ अमाउंट दोगे। वैसे पांच सौ रुपये निर्धारित है, देख लो मौके पे कि पांच सौ, तीन सौ, चार सौ, छह सौ जो भी उसका लगा हुआ है अंदाजा करके लिफाफे में रख के दे दो। लेने वाले की मर्जी है ले या ना ले, मगर आपकी जिम्मेदारी है कि आप दें तो लोग पैसे देते हैं। तो क्या टांग खींचेगा, हमने तो दिए, तूने लिए ना लिए तेरी मर्जी, और हम तो रिक्वेस्ट से सम्मान से दे रहे हैं, भाई ले ले, समण संघ का नियम है तो लेने चाहिए, और नहीं लेते हो तो आपकी सम्मान की बात है, प्यार की बात है, मगर टांग नहीं खींच सकता क्योंकि टांग है ही नहीं। कोई किसी का फ्री का खाएगा तो ही तो टांग खींचेगा। मेरा खा गया, मेरा मेरी गाड़ी में बैठा, मेरे स्कूटर पर बैठा, मेरे साथ बैठा, मैंने इसको बढ़ाया, मैंने इसको चढ़ाया, मैंने इसको ये किया, तो यहाँ कोई सिफारिश भी नहीं होती।
यहाँ कोई किसी के कहने से ना ऊपर चढ़ता है ना नीचे चढ़ता है, क्योंकि ना तो यहाँ ऊपर है ना यहाँ नीचे है। यहाँ तो सारे के सारे ज़मीन पे बैठते हैं। अगर ज़मीन है तो फ्री की जगह बैठते हैं, और अगर कुर्सी है तो सब कुर्सी पे बैठेंगे और कुर्सी का पैसा खुद देंगे किराया। कुर्सी का पैसे का किराया कोई और नहीं दे सकता। आपको कुर्सी बैठना है तो कुर्सी आ जाएँगी, उसका खर्चा देना पड़ेगा। तो क्या टांग खींचोगे? आप तो किसी की कुर्सी पर बैठ के भी नहीं आए। तो कोई माला भी नहीं बनाने वाला यहाँ, कोई आपको बीच की कुर्सी देके प्रधान नहीं बनाने वाला, अध्यक्ष नहीं बनाने वाला, कोई प्रमुख वक्ता, कोई वक्ता, कोई अतिथि, कोई सम्मानित अतिथि, कोई विशिष्ट अतिथि, कोई स्पेशल अतिथि, कुछ नहीं बनाने वाला है ही नहीं। मंच ही नहीं है यहाँ, मंच नहीं है, माला नहीं है, पोजिशन नहीं है, तो टांग क्या खींचोगे? तो यहाँ कोई किसी का पैसा लेता भी नहीं है, अकाउंट ही नहीं है यहाँ, अकाउंट बनेगा नहीं। तो समण संघ आजीवन पूरी जिंदगी, पहले भी और अभी भी, पब्लिक से पैसे नहीं लेता। इसका खर्चा जो कार्यक्रम लगाते हैं, जो चलाते हैं, वो आपस में शेयर करते हैं। बहुत मिनिमम खर्चा है, सौ दो सौ रुपए का बैनर है और बाकी कुछ थोड़ा बहुत होता है वो कर लेते हैं आपस में, और किसी को कहते भी नहीं है। तो क्या टांग खींचोगे? तो राजनीति में तो जाएँगे नहीं। तो राजनीति में जब जाना नहीं है तो कौन टांग खींचेगा? हमने तो वो भी टांग खत्म की हुई है। हाँ, जिसको जाना है समण संघ छोड़े, निकल जाए राजनीति में, जाए, सौ बार जाए सौ बार आए, कोई दिक्कत नहीं है। तो समण संघ में किसी की दादागिरी नहीं चलती। कोई ये नहीं कह सकता कि तुझे समण संघ में आने नहीं देंगे या तुझे समण संघ से जाने नहीं देंगे। हर व्यक्ति जो आज के समय S C S T O B C में आता है, पैदा हुआ है, वो समण संघ का पैदाइशी हकदार मेंबर है, उसका हक है। तो कोई किसी को रोक नहीं सकता। सबके बाप का समण संघ है, सबके दादा का समण संघ है, सबके परदादा का समण संघ है, सबकी परदादी का पर नानी का समण संघ है। तो समण संघ का मालिक समण संघ है, तो कोई व्यक्ति है नहीं, तो टांग कौन खींचेगा? हाथ ही खींच सकते हो, जुड़ ही सकते हो, जोड़ ही सकते हो। तो समण संघ के अंदर कोई किसी को धौंस में नहीं ले सकता, क्योंकि समण संघ में एक व्यक्ति का व्यक्तिवाद का कोई निर्णय चलता नहीं। सारी सभा बैठती है, निर्णय लेते हैं, बहुमत से पास हो गया तो नियम बन गया। तो कौन इसको करेगा, तो कौन इसको रोकेगा, तो कौन इसको टोकेगा? इसलिए समण संघ के अंदर कोई किसी की टांग नहीं खींच सकता, ना पहले कभी किसी ने खींची है ना आप खींच सकता है, क्योंकि समण संघ की टांग ही नहीं है। इसको आप खुल के कह सकते हो कि यहाँ हम एक दूसरे की टांग नहीं खींचते, बिल्कुल दावे के साथ कह सकते हो। और कोई ये प्रूव कर दे कि समण संघ में यहाँ टांगे हैं तो वो टांगे समण संघ के अंदर एक डिसीजन होगा, बैठेंगे, टांग को निकाल के बाहर कर देंगे। हमको चाहिए नहीं टांग किसी की, हमको तो हाथ चाहिए, कंधे से कंधा चाहिए हमको तो। तो वो यहाँ चल रहा है। और यही खास बात है इसकी, जो तेजी से लोग जुड़ रहे हैं, क्योंकि उनके खून में है, उनके जीन में है। वो पहले और पुराने समण संघी हैं, दुनिया के सबसे पुराने समण संघी हैं, बुद्ध से भी पहले के। जो नए लोग आए हैं उनको बता दें कि जब बुद्ध बुद्ध नहीं थे, खाली सिद्धार्थ गौतम थे, तो सिद्धार्थ गौतम एक बार झगड़ा हुआ, जहाँ वो रहते थे, उस जगह को साक्य कबीला बोलते थे और एक नदी पड़ती थी रोहिणी बीच में और उसके पल्ली तरफ़ कोलिय नाम के कबीले में लोग रहते थे। दोनों ही दही उगाया करते थे। दही को बाद में धान और धन कहने कहने लगे तो उसको पानी ज़्यादा चाहिए और पानी बरसात का आता था वहाँ, कि ज़मीन से पानी नहीं आता था। तो वो कोलिये जो लोग थे, वो पानी अपनी तरफ़ ज़्यादा मोड़ लेते थे। इधर साकियों को पानी चाहिए, उनकी फ़सल सूखती थी तो झगड़े रहते थे उनमें हर साल। तो साकियों ने कहा कि आपके झगड़ा खत्म करते हैं, आपके युद्ध करते हैं इनसे, लड़ते हैं आपके आपके इनको पीटेंगे। तो ये निर्णय हुआ, पूरा समण संघ बैठा जो साक्यों का था। वहाँ निर्णय हुआ युद्ध करेंगे, सिद्धार्थ गौतम ने मना कर दिया, मैं युद्ध में नहीं जाऊँगा। क्योंकि सिद्धार्थ गौतम सबसे रिच व्यक्ति थे वहाँ पे, उनके एक हज़ार हल चला करते थे, जैसा बाबा साहब Ambedkar ने buddha and his dhamma में लिखा हुआ है। तो सिद्धार्थ गौतम से कहा कि तुमने संघ की बात नहीं मानी तो पनिशमेंट होगी। तो पनिशमेंट में उनको शाक्य जो कबीला था वो छोड़ना पड़ गया। ये उनका देश निकाला एक तरह से। वही कत बोलते हैं इसको, वही कत दंड है ये, जो बाद में बुद्ध ने भी दिया था छंद को। तो वही का दंड उनको दिया गया, बाहर कर दिया गया। आज भी चौपालों में कहते हैं इसकी रोटी पानी बंद, ये बरादी से बाहर हो गया। तो बरादी से बाहर का जो नियम है वही कत का पुराना नियम है हमारा, जिसको हमें सजा देनी होती है उसको हम समाज से बाहर कर देते हैं, कहते हैं इसका हुक्का पानी बंद, आज से ये समाज से बाहर, वही नियम चलता है। और हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में तो खूब दबा के चलता है। तो वो वो जो नियम था समण संघ का, वो वहाँ अप्लाई हुआ। इसका मतलब समण संघ सिद्धार्थ गौतम के समय था, और सिद्धार्थ गौतम जब तक बुद्ध नहीं बने थे तो उससे पहले भी चलता था, इसलिए पुराना है। और पूरे गांव-गांव में चलता है, हर जगह चलता है, जिसको पंचायत के नाम से कहते हैं, पंच परमेश्वर के नाम से कहते हैं। और वही नियम है, वही नियम है, हाथ के हाथ पंचायत बैठती है, हाथ के हाथ किसी को मुखिया बनाती है, हाथ के हाथ बात आती है, हाथ के हाथ फैसला होता है, और फिर वो फैसला मानना होता है, पंचों का फैसला मानना पड़ेगा। वही नियम दोबारा से है। ये नियम यहाँ दोबारा से इसलिए लेने पड़े क्योंकि हमारे जो संगठन है वो बहुत ज्यादा है। उनतीस लाख संगठन जो रजिस्टर्ड हैं और उनमें चार लाख एक्टिवेट हैं, टोटल इकतीस लाख हैं, जिनमें दो लाख उनके हैं। और दुनिया की सारे देशों में सबसे ज्यादा संगठन, सारी दुनिया के इतने मिला के संगठन नहीं है जितने हमारे अकेले S C S T O B C के हैं। बड़े शर्म की बात है। और फिर भी हम, हमारे सारे अधिकार चले गए, यानी संगठन हमारे अधिकार नहीं बचा पाए, जबकि हम संगठनों को लगातार जैसे वो कहते हैं उनको पैसा भी देते हैं, उनकी बात भी मानते हैं, सब काम करते हैं। क्योंकि संगठन वाले लोग ये नहीं सोचते कि 6743 जो हमारी जातियाँ हैं वो हमारे 6743 टुकड़े हैं पुराने संघ के, जो बुद्ध से पहले संघ था। और अब उन्होंने उनतीस लाख संगठन बना के हमारे उनतीस लाख टुकड़े और भी कर दिए। तो हम हमेशा से बात करते रहते हैं कि उनतीस लाख संगठन है, उन्होंने हमें टुकड़े किए हैं। आज यहाँ जाति की बात चली तो जाति की बात कर लेते हैं, क्योंकि जाति की बात हम करते नहीं है, बहुत छोटी बात है जाति की। तो अब छह हजार सात सौ तैंतालीस टुकड़े हैं जाति के, जबकि संगठनों के उनतीस लाख हैं। तो हम ज्यादा बड़े टुकड़ों की बात ज्यादा करते हैं कि उनतीस लाख संगठन अगर जुड़ जाए तो फिर जाति की बात करें। मगर आज यहाँ जाति की बात शुरू में चली तो जाति की बात कर लेते हैं। समण संघ किसी चीज से भागता नहीं है, ये खास बात है। और समण संघ के पास पुराना सारा जवाब है। जो प्रमुख रूप से नॉर्थ के अंदर जो जातियां चलती हैं, जिनका बार बार जिक्र होता है, वो जो जातियों की प्रैक्टिस कर रहे हैं और जातियों के अपने साथ लेके चलते हैं और जातियों को अपने सीने से चिपकाए बैठे हैं और दिन रात दिन रात कुड़ते रहते हैं कि हमारी ये जाति, हमारी ये जाति, हमारी ये जाति। आप किसी भी जाति वाले से पूछ लेना, यहाँ दो सौ पचानवे लोग हैं, अगर उनका जाति में किसी का यकीन है तो वो रात भर सोचे, कल दिन भर सोचे और फिर शाम को आके बताए कि जो उसकी जाति है वो बनी कैसे। वो अपने बुजुर्गों से पूछे, अपने घर वालों से पूछे, सारी दुनिया जहान की किताब पढ़ ले और फिर आगे बताए कि उसकी जो जाति है वो पहला जिक्र कब आया, कौन सी किताब में है, किसने बनाई, कैसे बनाई, क्या जाति का मतलब है, बता नहीं सकता क्योंकि है नहीं। बताए तो जब ना जब हो। इसलिए जितने भी लोग लड़ रहे हैं और झगड़ रहे हैं और जातियां लेके बैठे हुए हैं वो सब फर्जी हैं, वो है ही नहीं कहीं, कहीं नहीं है सिस्टम में पूरे में। बुद्ध के पूरे साहित्य में, क्योंकि इतिहास बुद्ध से आरंभ होता है, तो 6743 जातियों में से अगर ये सारी जातियां तभी से चली आ रही हैं, या कुछ जाति भी मान लें, आधी मान लेते हैं, 3000 मान लेते हैं, 2000 मान लेते हैं, तो इनके नाम तो होने चाहिए थे। इतना मोटा मोटा साहित्य लिखा हुआ है पाली के अंदर, उसमें एक सिंगल जाति का नाम नहीं मिलता। एक आध जाति का नाम तो मिले, तो एक भी जाति का नाम नहीं मिलता। तो जो हमारे बहुत अकलबंद लोग हैं और तेज तर्रार जो लोग हैं जिन्होंने ज्यादा किताबें पढ़ ली, धमकी और बुद्ध को पढ़ लिया, वो क्या कहते हैं, बुद्ध क्षत्रिय हैं। भाई पहली बात तो यह है कि क्षत्रिय कोई जाति नहीं होती। दूसरी बात यह है कि छह शब्द पाली में नहीं होता, त्रय शब्द पाली में नहीं होता और कहीं नहीं मिलता। बुद्ध का जो नाम मिलता है वो खेतीय मिलता है। तो बुद्ध खेतियां हैं, खेतियां मतलब जो खेत में काम करते हैं। खेती से ही खाती बना है, खत खतौनी बना है और खेत बना है और खत्री बना है, खत्ती बोलते हैं। और खेत से ही बाद में संस्कृत करके उसको मॉडिफाई करके जब उसको हिंदी में बनाया गया तो खेत को क्षेत्र बोला गया। इसलिए हम क्षेत्रफल नापते हैं, क्षेत्रफल नहीं नापते। तो क्षेत्रफल क्या है, इसका क्षेत्रफल क्या है, कितना क्षेत्र है, हम कहते हैं कितना क्षेत्र है। दरअसल ये खेत को बोलते हैं, कितना खेत है। और ये खत खतौनी शब्द तभी से चलता आ रहा है। तो बुद्ध क्षत्रिय नहीं थे, खेतिया थे।
और खेती बहुत सारे लोग थे। बाद में छतरी वाले लोग होने लगे जिनके ऊपर छत होती थी, तो छतरी वालों को छत वालों को छत बोलने लगे। कपड़े की छत हो या फूस की छत हो या किसी भी छत वाला हो या छत पड़ती थी तो छत वालों को छतरी और खेत वालों को खेतिया बोला करते थे। बाद में क्षत्रिय किया गया। तो कहते हैं कि जी क्षेत्रीय का मतलब लड़ाका, मतलब लड़ने वाले होते थे। अरे भाई बेवकूफो लोग, जब बुद्ध जैसा व्यक्ति, जब सिद्धार्थ गौतम जैसा व्यक्ति भरी जवानी में ये कहता है कि मैं लड़ूँगा नहीं, तो जो लड़ने से मना कर रहा है और जो खेतों में काम कर रहा है और खेत के पानी के लिए वो लड़ रहे हैं आपस में, और वो सारे सारे किसान और खेती हैं, और उनका तो नाम भी शाक्य है। शाक्य, शाक्य नहीं, शय पाली में नहीं है, शाक्य है। शाक्य का मतलब है साग सब्जी उगाने वाला। तो तो खेती लोग हैं, साग सब्जी उगाने वाले लोग हैं, वो किससे लड़ेंगे? तब तक तो ना सेना बनी, ना सेना का आविष्कार हुआ। चंद्रगुप्त मौर्य के समय पहली सेना बनी है। तो सेना, जब सेना ही नहीं थी तो क्षेत्रीय, आज के हिसाब से जिसको कहते हैं क्षत्रिय है, तो काय का क्षत्रिय है? जब कोई हथियार नहीं, जब कुछ लड़ाई नहीं, जब से सेना नहीं, तो इतना तो समझ लो भाई। तो समझने को तैयार नहीं है, बुद्धिमान ज्यादा है। तो फिर एक बुद्धिमान निकल के आता है, वो कहता है जात क्यों नहीं थी जी, उपाली नाई नहीं था, देखो कितना उपाली नाई का जिक्र है। अरे भैया वो उपाली नाई एक नाम है, नाई शब्द कहीं पाली में उसके अलावा कहीं है नहीं, और उपाली उपाली इस्तेमाल होता है, नाई भी फेक है, नाई कोई शब्द ही नहीं है। तो बाल तो कटते थे, तो बाल कटने वालों को क्या बोलते थे? क्योंकि नाई जो बोला जाता है वो तो उर्दू का है, बाल काटने वालों को बोलते थे केसहारी। जैसे रोग काटने वालों को डॉक्टरों को रोगहारी बोलते हैं, ऐसे ही केस बोलते हैं बालों को, तो केस हारी। और एक होते थे जो राजा की मक्खियाँ उड़ाया करते थे। राजा की मक्खियाँ जब उड़ाते थे या जो प्रमुख आदमी होता था उसकी मक्खियाँ उड़ाते थे, तो इसका एक बाद में नाम पड़ा केस कप्पक। कप्पक का मतलब होता था जो कप करता है, जो हटाता है, सिपाही जो होता है एक तरह से, जो अर्डली होता है। और केस माने केस वाला, बाल वाला सिपाही या अर्डली। तो केसहारी नाम होता था, यानी कि जो बाल काटने का काम करते थे या बालों को संवारने का काम करते थे उनको केसहारी बुला करते थे। तो कहते जी सुनित भंगी का नाम नहीं सुना आपने? साहित्य में सुनित भंगी का नाम आता है, आप कैसे कहते हो भंगी तो थे उस समय। सुनित भंगी का आता है, कहानी चलती है, सुनाते हैं कि एक बार एक आदमी सड़क साफ कर रहा था, तो उधर से बुद्ध अपने भिक्षुओं के साथ आ रहे थे, तो वो बुद्ध को देख कर डर गया और वो छुप गया। बुद्ध ने उसे दूर से देखा, फिर उसको बुलाया, फिर बुला के इधर आ, क्या नाम है तेरा? उसने कहा मेरा नाम सुनित है, सुनित भंगी है। तो उन्होंने कहा कि हम तुझे सिखाएँगे पढ़ाएँगे। फिर उसको बुद्ध ने दीक्षा दी और वही मंत्र मारा और वो बड़ा ज्ञानी हो गया। वो फिर सुनित भंगी क्या बोलते हैं, उन्होंने अपने उसमें शामिल कर लिया। तो भंगी नहीं, नहीं था।
अरे भाई, थोड़ा तो सोच लिया करो। पुराने समय में बुद्ध गंधकुटी में रहा करते थे, जो फूस की छान की बना के रहा करते थे। और चार महीने तक जो बुद्ध और बुद्ध के भिक्खु हैं, बरसात में निकलते नहीं थे, क्योंकि कोई पक्की सड़क ही नहीं थी। पगडंडियाँ थी और कीचड़ में हो जाया करती थी और सारे में जंगल थे। वो जंगलों को साफ़ साफ़ कर करके मैदान बनाते थे, वहाँ वो पढ़ाया करते थे। तो राजा की व्यवस्था नहीं थी शाक्य कुल के अंदर, ना ही कोलियों के अंदर गण व्यवस्था थी। तो राजमहल कहाँ से आए जब राजा नहीं थे? खेतिहार लोग थे, वो खेत में काम किया करते थे। तो वहाँ जितने मकान थे कच्चे थे और हर व्यक्ति अपना काम करता था। और बुद्ध के साहित्य में लिखा हुआ है कि बुद्ध और बहुत भिक्खु जो थे वो अपने लेटरिन का उठाने का, साफ़ करने का, सफ़ाई का काम खुद किया करते थे, वो किसे कराते नहीं थे। तो भाई ये सफ़ाई का काम कर कौन रहा है? ये सफ़ाई की नौकरी किसने दे दी? ये जो भंगी जो लोग हैं जिनको आज सफ़ाई करके बोलते हैं, ये ज़बरदस्ती अपने आप को सफ़ाई सफ़ाई करके जाते हैं, वहाँ सफ़ाई की नौकरी नहीं, एक वहाँ बिल्डिंग नहीं, एक वहाँ सड़क नहीं, बस किसका घर साफ़ करने जा रहे हो? कौन सी म्यूनिसिपैलिटी है वहाँ पे? कौन सी नगर पालिका बन गई वहाँ पे? बस थोड़ा बहुत तो सोच लो, बस सोचने का काम ही कर लो, पढ़ने का मत करो कि पुराने समय में जहाँ अभी लोहा भी नहीं आया ढंग से और एक ईंट नहीं बनी ढंग से, वहाँ सड़कें बन गई और वहाँ सफ़ाई हो रही है, काय की सफ़ाई हो रही है, कौन सफ़ाई करेगा? तो ये बात समझ में नहीं आती। तो लोग कहते हैं भंगी शब्द तो है। हम ये भंगी शब्द है पाली के अंदर, इसमें कोई शक नहीं है। और जो भंगी शब्द है वो बड़ा ऊँचा है। भंगी शब्द का मतलब है कि जिसने अपने राग और द्वेष और मोह मूर्ता को भंग कर दिया है, भंजन कर दिया है। भंग का मतलब होता है विखंडित करना, टुकड़े टुकड़े करना। कोई भी चीज़ अगर भंग होती है तो उसको कहते हैं ये भंग हो गई यानी टुकड़े टुकड़े हो गई। तो सबसे पहला जो भंगी है वो बुद्ध है, क्योंकि बुद्ध ने सबसे पहले, सिद्धार्थ गौतम ने सबसे पहले अपने राग, द्वेष और मोह मूर्ता, राग का मतलब होता है जो मन के अंदर होता है ये चाहिए चाहिए चाहिए, द्वेष का मतलब होता है जो मन के अंदर होता है ये नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए, और मोहमूर्ता का मतलब होता है कभी चाहिए कभी नहीं चाहिए, असमंजस की स्थिति में रहता है। तो ये तीनों ही स्टेज उसने भंग कर दी सिद्धार्थ गौतम ने, तो वो बुद्ध हो गए, तो उनको भंगी भी बोलते हैं। इसलिए उनका नाम भंगवंतु भी है। भंगवंतु मतलब भंग करने वाले, भंग करने वाले। इस भंगवंतु से भगवंतु पड़ा और भगवंतु से भगवान हो गया। तो भंग, भंगी नाम तो है और बहुत ऊँचा है। बुद्ध का नाम अगर भंगी है तो आप समझ सकते हैं कि कितना ऊँचा ज्ञान है। तो चमार शब्द था क्या? तो पूरे साहित्य में चमारी शब्द नहीं है, पर पूरे साहित्य में चीवर शब्द है। और अब जो आज के समय है उसमें चीवर शब्द नहीं है, उसमें चमार शब्द है। तो कोई ज्ञानी बता दे मुझे कि पुराना वाला जो चीवर शब्द था वो कहाँ चला गया और अब जो ये चमार शब्द आया ये कहाँ से आ गया?
कोई नहीं बता सकता। और पहले चादर शब्द नहीं होता था, पहले चीवर शब्द होता था, चादर शब्द अब बना है। यानी ये चीवर से जो चमार है, यही जो बने हैं, जो चीवरधारी लोग हुआ करते थे, क्योंकि चीवर में खास बात यह थी कि चीवर को छोड़ भी सकते थे। सौ दिन का चीवर लिया, दस दिन का चीवर लिया, चीवर मतलब स्टूडेंट लाइफ में उस कपड़े को पहनना जो बुद्ध या बुद्ध के शिष्य पहना करते थे, तो उसको चीवर बोला करते थे, उसी को चादर बोलते थे। उसी को आज के समय में लोगों को मान सम्मान में दिया जाता है, वो चीवर ही दिया जाता है जिसको चादर बोलते हैं, जिसको शॉल बोला करते हैं कि ये हम आपको मान सम्मान दे रहे हैं। मतलब भिक्खु के समय का, बुद्ध के समय का सम्मान वो अभी तक भी चल रहा है। जिसको चादर पहना दी, इसका मतलब उसको मान लिया कि ज्ञानी आदमी है, जानकार आदमी है, इसलिए सभाओं में आज भी दुसाला साल और चीवर चादर चलते हैं, तो वो नहीं मिलता। तो पूरे साहित्य में कहीं चमार शब्द नहीं मिलता और पूरे साहित्य में जाटव शब्द नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि जो उस समय जिनको चीवरधारी लोग थे उनका ज्ञान बहुत ज्यादा था और उनसे बड़ा भंग ज्ञानियों का था, यानी जिन्होंने भंग ज्ञान प्राप्त कर लिया उनको भंगी बुला करते थे। ये ज्ञानी लोगों ने हमेशा आडंबर का विरोध किया। इनमें सबसे ज्यादा विरोध किया भंग ज्ञानियों ने, क्योंकि बड़े ज्ञानी थे, इसलिए उनको मार भी ज्यादा पड़ी और उनका प्रताड़ना भी ज्यादा हुई। और दूसरे नंबर पे जो इनके भाई थे, एक ही परिवार के थे, क्योंकि एक ही साथ काम करते थे सारे सारे सारे, कोई परिवार अलग अलग नहीं थे। दूसरे नंबर पे जो मार पड़ी वो पड़ी जो चीवरधारी लोग थे, उन्होंने आडंबरों का विरोध किया। और जब व्यवस्था में जो विरोध करता है उसको सजा मिलती है। तो ये जो लोग थे इनको सजा मिली। और सजा क्या मिली? जब युद्ध हार गए, मानसिक युद्ध से हारे, या कुछ लोगों को इनके, इन्हीं के भाइयों को जिनको आज हम ओबीसी कहते हैं, इनके अगेंस्ट में खड़ा करके और इनके अगेंस्ट में इनको हराया गया, तो इनको शहर, गांव के बाहर नाले पे, कूड़े पर रहने के लिए जगह मिली, खाने के लिए कोई जगह नहीं, जमीनें सारी छीन ली, खेत सारे छीन लिए, खाने कुछ नहीं मिला तो मरे का जानवर का खाना खाते थे, ढोर का जंगल खाते थे, पढ़ाई लिखाई छीन ली, मगर इनका स्वाभिमान नहीं गया। वो स्वाभिमान ही जिंदा है जो आज आप और हम यहाँ 314 बैठे हुए हैं, और उसी स्वाभिमान की लड़ाई है, उसी मान सम्मान की लड़ाई है, उसी हक की लड़ाई है। वो आज भी हमारे आदमी के अंदर कूट कूट के भरा हुआ है। बेइज्जती की रोटी नहीं खा सकता, भूखा मर जाएगा, ये गुण आज भी है, चाहे वो भंगी है, चाहे वो आज की डेट में चमार है, क्योंकि दोनों ही सगे भाई हैं। और उस समय परिवार के अंदर एक भाई जंगल में जाके जानवर को मारने का, मांस लाने का, अंडे का काम करता था, शिकार का काम करता था, और दूसरा भाई खेत में फल सब्जी और साग सब्जी लाने का काम करता था। ये सारे भाई मिलकर काम किया करते थे, क्योंकि सारे ही समण थे। इस समण की पहचान को खत्म किया गया और जातियां पैदा हुई जो अभी 400-500 साल पहले हुई। समण से उन्होंने वर्ण बनाए और वर्ण से धीरे धीरे करके हमारी सारी हिस्ट्री, ashok के समय तक हमारी हिस्ट्री पूरी थी, ashok के बाद तक हजार साल तक रही। ये बस 500-600 साल तक जब तक ये काल्पनिक कहानियां और किताबें आई हैं तब से दिक्कत है। तो हमारे लोगों ने देखा कि भाई ये जो लोग अपमान करते हैं, क्योंकि उनकी एजुकेशन खत्म हो गई, उनको ये नहीं पता कि उनकी कोई जाति नहीं है, उनको जबरदस्ती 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 किसी को धानो, किसी को चमार, किसी को लोधा, किसी को माली, किसी को तेली, किसी को तमोली, किसी को भंगी, किसी को ऐसे ऐसे करना शुरू कर दिया।
तो लोगों ने कहा कि यार ये जो चमार शब्द है, ये बड़ा गाली वाला, बेइज्जती वाला है। तो सोच रहे इसको बदल के हटा दो तो बेइज्जती बदल जाएगी। तो बड़े ज्ञानी ध्यानी लोग आगरे में पैदा हो गए, बोले आज से हम जाटव हैं। तो वो जाटव बन गए। भाई जाटव तो बन गए, मगर जो गुण साथ लेके आ रहे थे वो गुण हटे क्या? क्या बेइज्जती हटी क्या? तो नाम बदलने से सामने वाले ने आपको इज़्ज़त देनी नहीं शुरू की, क्योंकि आप भीख की इज़्ज़त मांग रहे हो, आपको अपना इतिहास पता नहीं है। नाम बदलने से काम नहीं बदलता। उधर जो भंगी लोग थे, जो हिला लोग थे, उनका भी नाम बदल गया और उनको कोई और नाम दे दिया कि आज से आप ये हो। भाई कौन से गुण बदल गए, कौन से उनको सामान में कौन सी इज़्ज़त मिल गई? वो किसी भी हालत में हारे हुए व्यक्ति को कोई इज़्ज़त देने को तैयार नहीं है। सिपाही को कौन इज़्ज़त देगा? सिपाही तो फिर खड़ा हो जाएगा। आप वॉरियर लोग हो, आप सिपाही लोग हो, आप मैदान जंग में लड़ने वाले लोग हो, जरा सी हवा मिली, बस जरा सी। कौन सी? बाबा साहब ने जरा सी हवा दी थी, बस संविधान लागू हुआ था, झट सीएम और पीएम के दावेदार हो गए। तीस चालीस पचास साल में ऐसी दुनिया में कहीं दावेदारी नहीं होती। साठ सत्तर साल में आप पीएम के दावेदार हो गए, पीएम की बात करने लगे कि हम पीएम बनेंगे, सीएम तो हम चार बार बन लिए। इसका मतलब कि आप पुराने राजा हो, पुराने बासिंदे हो। तो जब आप पीएम सीएम की दावेदारी करते हो और अपनी राजा की सीट लेने की दावेदारी करते हो, तो उस आदमी का भी तो हक है जो आपको राजा नहीं बनने देगा, जो आपको गुलाम बना के रखता है, जो आपको जातियों में तोड़ तोड़ के रखता है, जो आपको संगठनों में तोड़ के रखता है, जो आपको उनतीस लाख संगठनों में तोड़ के रखा है छह हजार सात सौ तैंतालीस में, तो वो तो तोड़ेगा आपको। इसलिए वो क्या कहता है, अरे भाई ये सारा का सारा माल चमार ले गए और ये जो जितना भी आरक्षण था ये सब चमार ले गए और भंगियों को कुछ नहीं मिला, तो वो तोड़ता है, दोनों भाइयों को आपस में तोड़ता है। तो उससे पूछो, अरे मूर्ख, तू सत्ता में बैठा था, तेरे को सबको देना था, तूने चमारों को ही क्यों दिया, तूने भंगियों को क्यों नहीं दिया? तो मुँह बंद हो जाता उसका, क्यों पकड़ा गया। भाई देने वाला कौन है? देने वाले की गलती है कि उसने सारा कुछ लोगों को दिया, कुछ को नहीं दिया, तो ज्यादा देना चाहिए था, उनका शेयर तो ज्यादा था तो सबको मिल जाता। तो इस बात को <coughs> लोग समझते नहीं है और आपस में भिड़ जाते हैं, लड़ जाते हैं। तो हमारे टुकड़े लगातार किए जा रहे हैं, हमारे जो ए बी सी बना के टुकड़े किए जा रहे हैं, हमको लड़ाया जा रहा है। और इस लड़ाई का फायदा किसको है? पंजाब के अंदर 30-35% के शेड्यूल cast होने के बावजूद भी सीएम नहीं बनते, जबकि तीस मिनट पर तीस परसेंट पर सीएम बन जाता है। तो नुकसान किसका हो रहा है, फायदा किसका हो रहा है, तो देख लो भाई। ऐसे ही सारे स्टेटों में सब में नुकसान हो रहा है, क्योंकि अगर यहाँ बाबा साहब की बात मानी, जिनको जाटव बोलते हैं या जिनको चमार बोलते हैं, तो फायदा उसको होगा जो बाबा साहब की बात मान के पढ़ाई करेगा, क्योंकि आरक्षण के लिए एक शर्त है कि एलिजिबिलिटी पढ़ाई होनी चाहिए, तो फायदा उनको हुआ। इसका ठीक उल्टा हुआ आंध्र प्रदेश के अंदर। आंध्र प्रदेश के अंदर जो सफाई करने वाले लोग थे, जिनको भंगी बोलते हैं, उन्होंने बाबा साहब की बात मानी और वो पढ़ लिए। और वहाँ पे चमड़ा काटने वाले जो लोग थे, जिनको चमार बोलते हैं, माला मादी को बोलते हैं वैसे, उन्होंने चमड़े का काम नहीं छोड़ा। और आज वो वहाँ जो भंगी है, जो स्वीपर हैं, उनसे लड़ते हैं, कह रहे तुमने इतनी तरक्की कर ली, तुम इतने आईएएस हो गए, तुम <coughs> आईपीएस हो गए, तो वहाँ उनको लड़ाते हैं। वहाँ कहते हैं अरे सारा सारा नौकरी, सारा पैसा तो ये भंगी ले गए। आंध्र प्रदेश की बता रहा हूँ आपको। और ये जो चमार हैं आंध्र प्रदेश के, तो उनमें झगड़ा डाल रखा है, वो एक दूसरे की शक्ल नहीं देखते। उसका फायदा कैसे होता है? उसका फायदा होता है जो वहाँ सरकार बनती है, जिसके पास बजट होता है। इसलिए जब आप जाति का नाम लो या जाति की बात करो या जाति में अपने आप को जला के बैठे हुए हो या भुन के बैठे हो, तो ये समझो कि जाति का मतलब क्या है। पाली के अंदर जाति बोलते हैं उत्पत्ति को, पैदा होने को जाति है। बुद्ध कहते हैं जाति दुखा जरा दुखा, मतलब जाति दुखा मतलब है पैदा होना दुख है, जरा माने बुढ़ापा दुख है, व्याधि दुखा, व्याधि मतलब बीमारी दुख है, मरणं दुखा यानी मरना दुख है। चार दुख बताते हैं, पैदा होना दुख है, मरना दुख है, बीमारी दुख है और बुढ़ापा दुख है। तो वहाँ से जो जात होता है ना, कहते हैं तेरी जात क्या है, मतलब तू पैदा जो हुआ है वो क्या है। तो पहले पैदा होने के लिए कबीले हुआ करते थे, कुल हुआ करते थे, उस कुल में पैदा होते थे तो कुल का नाम बताया जाता था। गोत बोलते हैं इनको पाली में, गोत। गोत का मतलब है लाइनेज। सिद्धार्थ गौतम की जो लाइनेज है, जो उनके कबीले का नाम है, वो गौतम है, इसलिए उनकी मात जो माता है उनको गौतमी बोलते हैं, वो गौतम है। सिद्धार्थ गौतम इसलिए बोला जाता है, सम्यक सम गौतम इसलिए बोला जाता है। ये इनकी लाइनेज है। और जो पूरा कबीला होता है उसका कोई टोटम होता है, टोटम मतलब कोई चिन्ह होता है। जैसे हमारा जो चिन्ह है वो है हाथी, नाग बोलते हैं इसको पाली के अंदर, हाथी है, हाथी हमारा चिन्ह है। इसलिए हाथी जो चिन्ह है वो जहाँ भी मिलेगा वो हमारे नाग लोगों का है, नाग माने ही हाथी होता है। तो वो गोत हमारे ही गोत है, गोत कहीं से बन के नहीं आए। गोत का मतलब लाइनेज है, हमारी पहचान है, हमारे कबीले की पहचान है कि हम किस ग्रुप से, किस खानदान से, किस कबीले से हैं। जैसे आज के समय हमने वी लिखा हुआ है तो वी का मतलब ये समण संघ है। हालाँकि हमको हाथी बनाना चाहिए था इसका, मगर हाथी बनाते तो वो राजनीतिक पार्टी ने ले रखा है, तो लोग कहते हैं अरे राजनीतिक पार्टी का कैसे ले लिया, क्या राजनीतिक पार्टी से कोई सांठगांठ है क्या, इसलिए वी ले लिया, वी द पीपल से वी ले लिया। इसलिए हर व्यक्ति को जब भी कभी ऐसा लगे कि जाति उसका खून पी रही है, जाति से वो परेशान है, जाति से उसे बेइज्जती महसूस होती है, जाति का नाम लेने से थर-थर कांपता है, जाति उसे अपमान देती है, जाति का नाम सुनते ही उसकी आँखें नीचे झुक जाती हैं, जाति का नाम सुनते ही उसका बल निकल जाता है, जाति का नाम सुनते ही उसकी हवाइयाँ उड़ जाती हैं, जाति का नाम सुनते ही उसको गुस्सा आ जाता है, जाति का नाम सुनते ही उसको बहुत ज़्यादा बदला लेने की आ जाता है मन के अंदर, तो वो ठंडे दिमाग से एक बार घर में फ्रिज में से ठंडा पानी निकाल के पिए और पी के ये सोचे कि उसकी ये जाति आई कहाँ से थी, उसका सारा गुस्सा उड़ जाएगा, पूरी जिंदगी लगा देगा, उसको ये नहीं पता चलेगा कि उसकी जाति आई कहाँ से। क्योंकि बाबा साहब Ambedkar कहते हैं कि ये जो जाति है ये माइंड गेम है, ये नोटेशन ऑफ माइंड है, यानी कि माइंड से पैदा हुई है, मन से पैदा हुई है।
तो जो चीज़ हवा में है और जो चीज़ मन से पैदा हुई है, उसको आप ज़मीन पे लड़के, गुस्सा करके, उसका ज़िक्र करके, उसकी बात करके और बढ़ाओगे, घटा नहीं सकते। उसकी जानकारी लोगे तो मन से निकल जाएगी। इसलिए बाबा साहब Ambedkar जैसे जो व्यक्ति हैं, जो दुनिया के पहले नंबर के हैं, वो इसका एक इनडायरेक्ट सॉल्यूशन बताया जाता है। हमें लोग समझते नहीं। वो ये कहते हैं कि भाई आप बुद्ध की संतान हो और बुद्ध आपके पिता में हैं और वही समण संघ से उन्होंने नियम बनाए हैं, उससे पहले सारे सारे उस रहे हैं तो आप सब उसी मत में चले जाना। तो बुद्ध की बात मान लेना और बुद्ध के जीने के सिद्धांत को एडॉप्ट कर लेना। वो सच्चाई का सिद्धांत है। उसमें शराब नहीं पी जाती, उसमें चोरी नहीं होती, उसमें हत्या नहीं होती, उसमें व्यभिचार नहीं होता, उसमें झूठ नहीं बोला जाता। ये छोटे पाँच नियम है। ये पाँच नियम मानने आप। तो ये पाँच नियम तो हम अपने बच्चों को हमेशा सिखाते ही हैं तो उसको हमेशा बुद्ध बनाने की कोशिश करते हैं। हमारे बुद्धिमान जो लोग हैं, जो बाबा साहब को ज़्यादा पढ़ गए, वो कहते हैं, बुद्ध धर्म में आ जा, बुद्ध धर्म में आ जा, बुद्ध धर्म अपना ले। अरे बुद्ध धर्म में आ जाएगा तो सारे रोग कट जाएँगे। बुद्ध धर्म में नहीं आना है। बुद्ध ने कोई धर्म नहीं दिया। बुद्ध ने तो नेचुरल सिद्धांत बताए, पाली में उसको बोलते ही धम्म है। उसको धम्म बोलते हैं। धम्म का मतलब है मैं जो धारण करता हूँ, और मैं का मतलब है जितनी भी चीज़ें हैं पृथ्वी पे, यूनिवर्स में, चाहे वो मट्टी है, चाहे पानी है, चाहे हवा है, जो वो धारण करती हैं, वो धम्म है। तो ये धम्म, ये बताया कि ये धारण कर लो भाई, सच्चाई धारण कर लो। ये मज़हब और रिलीजन नहीं दिए हैं। बुद्ध ने कोई गॉड नहीं दिया हुआ है। बुद्ध ने कोई मोमबत्ती जलाने का सिस्टम नहीं दिया हुआ है। मूर्ख लोग पाँच पाँच मोमबत्ती जला के घूमते रहते हैं। भाई बुद्ध ने कौन सी मोमबत्ती जलाई? मोम तो तब भी था। जब मोम आता था और दी, जो दीपक है तब भी था, अत दीपो भव बोलते हैं, कौन से जलाए, कौन से पैरों में पड़े रहते हैं। वो पैरों में पड़ना ही समझ में नहीं आता भाई। बुद्ध ने कभी पैर पड़ने के लिए नहीं कहा। वो बोलते थे पदिक्खा करो। पदिक्खा का मतलब है कि जो बताया है उसको देखो। और वो कहते थे कि चरण वंदना करो। चरण वंदना का मतलब है जैसे आचरण होता है ना, आचरण में से आ निकाल दो तो चरण बन जाता है। आचरण का मतलब है व्यवहार, और वंदना माने हैं एक्सेप्ट करो, उसकी स्तुति करो, देखो। यानी कि जो अच्छा व्यवहार है बुद्ध का, उसको देखो, उस पर चलो। ये है वंदना का मतलब। जब हम कहते हैं कि वंदामी करते हैं, वंदामी का मतलब स्तुति करते हैं, जो आपने कहा है वैसा करते हैं। और जब हम कहते हैं चारिका कर रहे हैं, चारिका का मतलब है कि जैसा आचार व्यवहार हमारे टीचर का है, उसी के आचार व्यवहार पर चलते हैं। और मूर्ख लोगों ने बुद्ध के पत्थर पे पैर बना दिए और पैर बना कह रहे हैं इन पर फूल चढ़ाओ हो गया। भाई फूल चढ़ाने के लिए नहीं कहा है, ये कहा है आचरण करना है। आचरण, चरण में करना है। चरण पादुका का मतलब है कि जैसे जैसे बुद्ध ने आचरण किया है वैसा वैसा चलना है। कहते हैं इनके चरण के पीछे पीछे चलो, भैया इनके आचरण के पीछे पीछे चलो, जो उनका व्यवहार है उस पर चलना है। ये छोटी छोटी बातें हैं, दिमाग में उल्टी सीधी घुसड़नी है। लोग पैरों में पड़े हुए हैं, मोमबत्तियां जल जला रहे हैं, फूल माला चढ़ा रहे हैं, धूप बत्ती लगा रहे हैं, उससे क्या होना है? उसे कुछ नहीं होना, और धुआँ हो गया तुम्हारा गला घुट जाएगा, तुम्हारी ऑक्सीजन बंद हो जाएगी, उससे कुछ नहीं होना भैया।
तो इसलिए ये जो जाति वाला जो चैप्टर है, ये पूरे साहित्य में कहीं नहीं है। मैंने बाबा साहब का एनिमेशन काशी पढ़ा है, आप भी पढ़ लेना। उन्होंने जाति के परिणाम के बारे में बात की है। जिस भी विद्वान ने बात की है, जाति के परिणाम क्या है क्या है, मगर कोई भी विद्वान ये नहीं बता पाया कि पहली जाति कब बनी, दूसरी कब बनी, कैसे बनी, क्योंकि सबने ये पाया, ये माइंड से चलती है, मन से चलती है और मन से इसको हरा सकते हैं। इसलिए डॉक्टर Ambedkar इनडायरेक्ट वे में कह के गए हैं कि बुद्ध के पीछे पीछे चले जाना, बुद्ध के आचरण पे चले चले जाना। ये नहीं कहा था कि पीले कपड़े पहन के और तुम बुद्ध का ये को, अब तो हम बुद्ध धर्म में आगे, बुद्ध धर्म में आगे लोग सर्टिफिकेट बना के घूम रहे हैं। अरे हम तो पैदाइशी भैया बुद्ध के चरण कर्म में चलने वाले हैं, आचरण पर चलने वाले हैं, उनके बिहेवियर पर चलने वाले हैं। हम तो पैदाइशी बुद्ध है, हमारा तो पिता में बुद्ध है, हमारा तो पिता में पेरियार है, हमारा तो पिता में ज्योतिबा फुले सारे समण है। तो इन चीजों को अगर समझोगे और जाति के सिस्टम को अच्छी तरह से समझ लोगे तो जिंदगी में आँख नहीं झुकेगी। और जब कभी जिंदगी में आँख झुके जाति के नाम से, तो फिर सोच लेना ये जाति आई कहाँ से। और जब आपको ये पता ही नहीं कि आपकी जाति कहाँ से आई है, तो भाई इसको मान क्यों रहे हो और क्यों इसको लेके घूम रहे हो और क्यों अपना दिमाग खराब कर रहे हो और क्यों मेरा एक घंटा खराब करवा रहे हो। तो इसको सीखो और सिखाओ और समझो इसको और लग जाओ जुड़ने में, जोड़ने में। जो समाज जुड़ जाता है वो जैसे चाहे वैसे कर देता है। हम यहाँ बहुत ऐसे जुड़ रहे हैं, अगर हम जुड़ गए तो हम सब बच जाएँगे। उनतीस लाख संगठनों से भी पार पा लेंगे, छह लाख छह हजार सात सौ तैंतालीस जातियां उन्हें भी खत्म कर देंगे। हम दोबारा से समण बनने की प्रोसेस में हैं। ये सारे लोग हम समण थे बम्मड़ को छोड़ के, और बम्मड़ से हमारा क्या लेना देना है, वो तो पहले ही सबका मालिक है, सब उसके पास कार है, सारी पैसा है, सारा सोना है, सारा चांदी है, सारा महल है, सारी पढ़ाई है, सारी एजुकेशन है, सारे रिसोर्सेज, सारे ऑफिस, सारी सब चीज़ उसके पास है। तो हम उसके पास जाके क्या करेंगे और वो हमारे पास आके क्या करेगा, क्या लेगा हमसे हम। तो इसलिए हमारा उससे कोई ना लेना है ना देना है, अपने ही लोगों को इकट्ठा करना है, जोड़ना है और किसी प्रश्न से घबराना नहीं है। कोई प्रश्न हो तो समण संघ में ले आना, सारे सारे हमारे महापुरुष जवाब दे के गए हैं। इसलिए जिद है जोड़ने की, जिद है जुड़ने की, जुड़ेंगे, जीतेंगे और हर हालत में जीतेंगे। पहले भी जीते हैं और फिर जीतेंगे और जीत के ही मानेंगे, बिना जीते उठेंगे नहीं, चाहे कुछ हो जाए। इसलिए बस जुड़ना है, जोड़ना है और बड़े चलना है, छोटी मोटी बातों का ध्यान नहीं देना है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.